हेलो गाइज मैं हूँ परदीव शर्मा और आपके लिए मैं एक बार फिर से एक नई वीडियो के साथ आया हूँ इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्राखंड बोर्ड की प्रिक्षा के बारे में तो मैं आपको बता दूँ कि हमारे सिख्षा मंत्री ने क्या आदेश दिया है उत्राखंड बोर्ड को तो इस बारे में हम बात करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हो कि सिख्षा सचीव को निर्देश दिया है कि CBAC बोर्ड के निर्देशों की समिक्षा की जाए और उत्रखंट बोर्ड के बच्चों के मसले पर जो प्रदेश और छातर हीत में होगा उसका पालन किया जाएगा और सचीव को यह भी कहा गया कि समानने विश्यों जैसे भाशा, जी के आदी की परिक्षाई ना भी हो तब भी यह चलेगा यह आदेश सिक्षा मंतरी ने दिया है यहाँ पर आप देख सकते हो और मैं आप आपको बता दूँ जो भी बच्चा दस्वी और बार्वी के बोर्ड की परिक्षा दे रहा है तो जबकि अन्य परिक्षाओं को रद किया जाएगा तो आप सभी यहाँ देख सकते हैं कि जो अभी तक पेपर नहीं होए है यहाँ पर इन्होंने साफ साफ मेंचिन किया है बार्वी में जो अभी तक पेपर नहीं होए है और जो दस्वी के अभी तक पेपर नहीं है तो मैं अब आपको बता दूँ 23, 24 और 25 मार्च को होने थे इनकी परिक्षाएं होनी थी और जो अब सत्गित कर दी गई थी अब शाषन ने उत्राखंट बोर्ड की नोन कोर जैसे भाशाकला आदी विश्यों की परिक्षाओं को रद करने और कोर विश्यों जैसे विज्ञान, गनित और आदी की परिक्षाएं लोकडाउन खुलने के बाद कराने का निर्ने लिया है तो आप एक बार फिर से यहां पर देख सकते हैं कि जैसे ही लोकडाउन ओपन होएगा को जादा से जादा शियर करें और सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन को भी जरूर दबाईए